मित्रों, आप सबको जानकर गर्व होगा कि हमारा हिंदू धर्म विश्व का इकलौता ऐसा धर्म है जिसकी धार्मिक किताबों में जो हो चुका है, जो हो रहा है और जो होने वाला है, अर्थात भूत भविष्य वर्तमान सब कुछ पहले से ही लिखा हुआ है। यहाँ तक कि कब और कैसे इस सृष्टि का विनाश होगा यह भी लिखा हुआ है। मित्रों, पौराणिक ग्रंथों के अनुसार चार युग होते हैं, सत, त्रेता, द्वापर और कली। वर्तमान में कली काल अर्थात कलयुग चल रहा है। अक्सर हम लोग सोचते हैं कि आखिर कैसे इस कलयुग का अंत होगा। आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको अलग-अलग ग्रंथों में कलयुग के अंत के विषय में क्या कहा गया है इस विषय में बताने जा रहे हैं। इसलिए आप सबसे निवेदन है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मित्रों, भागवत पुराण में लिखा है, कलयुग के अंत के समय मनुष्य सभी वेदों को छोड़कर संस्कार शून्य हो जाएगा। तब सत्ता में ऐसे लोग आसीन हो जाएंगे जिनका ना कोई चरित्र होगा और ना कोई धर्म। वे दूसरे की स्त्री और धन हथियाने में थोड़ा भी विचार नहीं करेंगे। हत्या करना उनके लिए खेल जैसा होगा। इसी प्रकार से भविष्योत्तर पुराण में ब्रह्मा जी कहते हैं, हे नारद, भयंकर कलयुग के आने पर मनुष्य का आचरण दुष्ट हो जाएगा। योगी भी दुष्ट चित्त वाले हो जाएंगे। अपने धर्म को छोड़कर लोग दूसरा धर्म का आश्रय लेंगे। देवताओं का देवत्व भी नष्ट हो जाएगा। महर्षि व्यास जी के अनुसार कलयुग में विवाह को धर्म नहीं माना जाएगा। लोग बिना विवाह के ही एक दूसरे के साथ रहेंगे। कोई किसी भी कुल में क्यों ना पैदा हो, जो बलवान होगा वही कलयुग का स्वामी होगा। सभी लोग अपनी कन्याओं को बेचकर जीवन यापन करेंगे। कलयुग में जो किसी का वचन होगा वही शास्त्र माना जाएगा। कलयुग में थोड़े से धन से मनुष्यों में बड़ा घमंड होगा। स्त्रियों को अपने बालों की सुंदरता पर बहुत घमंड होगा। स्त्रियां गरीब पति को छोड़ देंगी। उस समय धनवान पुरुष ही स्त्रियों का स्वामी होगा। कलयुग के अंत के समय दान पुण्य समाप्त हो जाएगा। लोग बुद्धि सिर्फ धन संग्रह में लगाएंगे। कलयुग में स्त्रियां धन विलासिता में डूबी रहेंगी। बड़ों और अपने पति का आज्ञा का पालन नहीं करेंगी और अन्याय से धन पैदा करने वाले पुरुषों में उनका अधिक विश्वास होगा। कलयुग के अंत के समय जलवायु पूरी तरह से बदल जाएगी। जनता सूखा, बाढ़ और भूकंप से त्रस्त हो जाएगी। लोग बिना स्नान किए ही भोजन करेंगे। पूजा पाठ, अतिथि सत्कार पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। कलयुग के अंत के समय आठ से दस वर्ष के बच्चे ही संतान जन्म देने योग्य हो जाएंगे। मनुष्य की अधिकतम आयु बीस वर्ष रह जाएगी। धरती से गंगा विलुप्त होकर वैकुंठ लौट जाएगी। देवी देवता भी धरती को त्याग देंगे। आशा है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।